दोस्तों आज हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस के जो नौ तारीख का पेपर्स हैं उसके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की हम बात करेंगे नौ मार्च से। दोस्तों हम आपको एक पहले भी एक सूचना दे चुके हैं, हम एक और आज फिर से सूचना दे रहे हैं। जिस किसी दोस्त का, भाई का, बहन का जो एग्ज़ाम है जो सात मार्च से शुरू हो रहे हैं, अगर आप पेपर दे रहे हैं तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, हम आपको व्हाट्सएप नंबर दे रहे हैं आठ सौ दस सात सौ छप्पन एक सौ छत्तीस और तीन। आप इस व्हाट्सएप मैसेज को आप हमें कीजिए, आप अपना फ़ोटो और प्रवेश पत्र का फ़ोटो हमें सेंड कीजिए और जो भी आपको क्वेश्चंस याद रहते हैं और जो कितने भी क्वेश्चन है दस बारह पंद्रह आप हमें व्हाट्सएप कीजिए, हमें बहुत खुशी होगी दोस्तों, क्योंकि एग्ज़ाम लगभग पैंतालीस से दिन चलने वाले हैं, पैंतालीस पचास दिन चलने वाले हैं। उसमें दोस्तों जो एग्ज़ाम पीछे चलने यानी पंद्रह मार्च, इकतीस मार्च, अप्रैल के अंदर चल रहे, उसके लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों, उसका सहयोग करें आप सभी दोस्तों, हम भी करें तो इसलिए आप हमें व्हाट्सएप कीजिए और जो भी आपके क्वेश्चन है हमें बताइए, हम आपके थ्रू वीडियो बना के हम आपके थ्रू पहुंचेंगे दोस्तों। दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तीनों पारियों के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है नौ तारीख के एग्जाम के लिए। भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? गुफाओं के शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों आज हमें कम शैल चित्र है, शैल चित्र के लिए भीमबेट की गुफाएं कहाँ हैं? तो मध्य प्रदेश के अंदर है। मध्य प्रदेश की राजधानी जो भोपाल है और मध्य प्रदेश के अंदर दोस्तों सबसे ज़्यादा क्या है? भारत के वन सबसे ज़्यादा है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक अधिकार प्रदान किया जाता है? तो बारह से अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक है मौलिक अधिकार प्रदान करने की है तो है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, मौलिक अधिकार का रक्षक कौन करता है? न्यायपालिका। ये न्यायपालिका यानी न्यायालय, न्यायालय एक सुप्रीम कोर्ट होता है, एक हाई कोर्ट होता है। हाई कोर्ट प्रत्येक राज्यों के अंदर होता है, सुप्रीम कोर्ट पूरे भारत के अंदर एक है। और हाई कोर्ट की बात करते हैं तो अभी वर्तमान के अंदर चौबीस, इससे पहले कितने थे? इक्कीस, वर्तमान में तीन जोड़ दिए गए हैं और वो टोटल कितने हैं? चौबीस हैं। अगला देखते हैं दोस्तों, ये उन्नीस सौ पाँच हैं, न कि उन्नीस सौ, ये मिस्टेक नहीं हो गए। उन्नीस सौ पाँच के बंगाल विभाजन का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कर्जन थे। बंगाल विभाजन हुआ था और बंगाल रद्द कब हो गया था? बंगाल विभाजन रद्द किया कब हो गया? तो आप हमें कमेंट के जरिए बताएंगे, हमें बहुत खुशी होगी। आर्य शब्द की अंगित करता है। आर्य शब्द, आर्य शब्द क्या है? तो आर्य शब्द एक सर्वश्रेष्ठ वंश है, वंश है, इसलिए ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? ये 1965 के अंदर की गई थी। दोस्तों उन्नीस सौ सॉरी अठारह के अंदर भारत में भारत में कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी जो उत्तर प्रदेश के अंदर की गई है। पंत नगर नाम सुना है, पंत पंत नगर है, पंत नगर के अंदर की गई है। और इसका जो नाम है वह गोविंद, गुरु गोविंद विश्वविद्यालय है, गुरु गोविंदनाथ विश्वविद्यालय है, गुरु गोविंद के नाम से है विश्वविद्यालय है। तो पंत नगर के अंदर, तो भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? तो पंत पंत नगर जो कहाँ है? उत्तर प्रदेश के अंदर। और उत्तर प्रदेश की राजधानी है वो है लखनऊ है, और लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। हाल के यानी हाल के वर्षों में वर्षों में भारत में कृषि वित्त का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? यानी हालात ऐसे बारिश के मौसम में और वर्षों में सबसे ज़्यादा वित्त, वित्त का मतलब धन, पैसों पैसों का स्रोत सबसे बड़ा कौन सा है? वाणिज्यिक बैंक। और भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? आरबीआई। ये सवाल बार बार पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है? तो आरबीआई केंद्रीय बैंक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसका मुख्यालय है वो मुंबई के अंदर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नीलगिरी पर्वतमाला किस राज्य के अंदर है? ये तमिलनाडु के अंदर है। दोस्तों हमें कमेंट के जरिए, आप हमें कमेंट के जरिए तमिलनाडु की जो राजधानी है आप हमें बताएंगे, हमें बहुत खुशी होगी। दोस्तों नीलगिरी की पहाड़ियाँ तमिलनाडु के, यहाँ सर्दियों के समय वर्षा बहुत ज़्यादा होती है, सर्दियों के समय वर्षा बहुत ज़्यादा होती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है अब केंद्रीय बल पर यह कार्य करती है। बारिश जल एक मंदक के रूप में होता है, D two O, D two O ये इसका सूत्र है भारी जल। और राजस्थान में बात करते हैं, ये रावत भाटा के अंदर इसका निर्माण होता है। रावत भाटा चित्तौड़गढ़ के अंदर है। रावत भाटा कहाँ है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है और चित्तौड़गढ़ और कोटा की सीमा पर है ये रावत भाटा। ये मंदक के रूप में काम लिया जाता है। और इसका जो निर्यातक देश है वो कौन सा है? तो अमेरिका है। यहाँ से मंदक के रूप में कहाँ से जाता है? अमेरिका जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। उत्तर दक्षिण विस्तार किस जिले का है? दोस्तों ये उत्तर विस्तार यानी उत्तर से उत्तर से दक्षिण की ओर इस प्रकार सा जिला किसका है? तो भीलवाड़ा का है। भीलवाड़ा को मैनचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है और अब्रिक नगरी के नाम से भी जाना जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। किस दिशा में राजस्थान की वर्षा वृद्धि हो जाती है? दोस्तों ये मानसून का सवाल है। जब मानसून, ये जैसे मान लेते हैं इस प्रकार का ये राजस्थान है, ये इस प्रकार से चतुर्भुज सम चतुर्भुज है, तो अब देखो वर्षा इस प्रकार से यहाँ से वापिस इस दिशा में आएगी तो इसका मात्रा क्या होगी? बढ़ेगी। और ये भी, ये अब किस दिशा से आ रहा है? तो सबसे पहले देखो ये कौन सी दिशा होगी?
पश्चिम और ये कौन सी हो गई? उत्तर। उत्तर पश्चिम की दिशा से मानसून आ रहा है और ये यहाँ तक आएगी तो वृद्धि होगी। अब इसी प्रकार से कमी किस हिसाब से होगी? इस हिसाब से चलेंगे तो कमी होगी। कमी किस हिसाब से होगी? तो कमी पूछ ले तो आपसे कमी आप बताएंगे दक्षिण पूरब से उत्तर पश्चिम की ओर जाने पर वर्षा की कमी होती है। राजस्थान में बीहड़ भूमि का विस्तार किस जिले में है? कोटा और सवाई माधोपुर में। और सबसे ज्यादा जो विस्तार है वो धौलपुर के अंदर है। धौलपुर और सवाई माधोपुर के अंदर है सबसे ज्यादा बीहड़। अब बीहड़ सबसे ज्यादा कहाँ होती है? जहाँ चंबल नदी चलती है। चंबल नदी के सहारे सहारे भूमि कौन सी है? बीहड़ नदी कहलाती है। चंबल नदी के सहारे सहारे, और चंबल नदी छह जिलों में चलती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। रामसर कंजर्वेशन, रामसर कंजर्वेशन द्वारा राजस्थान में नम भूमि घोषणा कब की गई? दो स्थान है नम भूमि क्षेत्र, ये सांबर है, ये जयपुर के अंदर है और जयपुर के अंदर है, और केलादेव घाना पक्षी विहार है वो भरतपुर के अंदर है। दोस्तों नम भूमि दिवस कब मनाया जाता है? नम भूमि दिवस मनाया जाता है दो फरवरी को मनाया जाता है, फरवरी के अंदर मनाया जाता है। दो फरवरी के अंदर नम भूमि क्षेत्र दिवस भी मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। राज्य का सबसे पुराना जंतुआलय कौन सा है? जयपुर जंतुआलय। राजस्थान के अंदर जंतुआलय हैं, पांच जंतुआलय हैं। जयपुर जंतुआलय हैं, जोधपुर जंतुआलय है, उदयपुर जंतुआलय है, कोटा जंतुआलय हैं और बीकानेर जंतुआलय है। और जो वर्तमान के अंदर ये बीकानेर वाला भी क्या है, बंद है। और सबसे जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर, अठारह सौ छिहत्तर के अंदर हुई थी और अठारह सौ छिहत्तर के अंदर हुई थी और अठारह सौ अठहत्तर के अंदर उदयपुर की स्थापना हुई, उदयपुर के अंदर हुआ, उदयपुर जंतुआलय की स्थापना हुई थी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। राजस्थान में सोयाबीन उत्पादन जिले कौन से? कोटा वो बारह है, और बारह मसाला नगरी के नाम से भी, राजस्थान का मसाला नगरी के नाम से भी जाना जाता है। और कोटा, बारह, बूंदी और झालावाड़ ये हाड़ौती क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। और हाड़ौती क्षेत्र को एक जो आरएस के अंदर जो सवाल पूछा गया था, ये पूछा गया था हाय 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 क्षेत्र राजस्थान का कौन सा है, तो ये हाड़ौती क्षेत्र का भाग है। अगले देखते हैं, गैप सागर झील का है डूंगरपुर के अंदर है। डूंगरपुर का उपनाम पहाड़ों की नगरी की भी कहा जाता है, पहाड़ों की नगरी, नगरी के नाम से भी जाना जाता है। चांदल नलकूप जिसे थार का घड़ा कहते हैं किस जिले के अंदर है? तो ये जैसलमेर जिले के अंदर। क्षेत्रफल की दृष्टि से जैसलमेर सबसे बड़ा है। दोस्तों आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं कि जैसलमेर का क्षेत्रफल कितना है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। राज्य सरकार ने, राज्य सरकार द्वारा देवनारायण छात्र स्कूटी वितरण एवं प्रोत्साहन योजना कब प्रारंभ की गई? दो हजार ग्यारह बारह के अंदर की गई थी।
अगले, राजस्थान में सर्वप्रथम वनस्पति घी की फैक्ट्री कहाँ लगाई गई थी? भीलवाड़ा के अंदर लगाई गई थी, उन्नीस सौ चौसठ के अंदर लगाई गई थी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। बीकानेर के राजा राय सिंह पंद्रह सौ तेरह ईस्वी में एक अभियान, किस अभियान पर? थर्टा अभियान। ये थर्डा अभियान है, इस थर्डा अभियान के लिए भेजी गई है, अपनी सेना को भेजा गया था। अलाउद्दीन के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था? ये हमीरदेव चौहान, हमीरदेव था। और हमीरदेव तेरह सौ एक की बात करते हैं, राजस्थान का पहला शाखा हुआ था और हमीरदेव चौहान और अलाउद्दीन खिलजी के बीच तो राजस्थान का पहला शाखा तेरह सौ एक के अंदर हुआ था। लेकिन प्रसिद्ध शाखा पूछ ले तो तेरह सौ तीन के अंदर राजस्थान का चित्तौड़गढ़ का शाखा सबसे प्रसिद्ध था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। मदद ए मास मध्यकालीन राजपूत शासकों में दी जाती थी। ये एक उपाधि है और किस व्यक्ति को दी जाती है? विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को ये उपाधि दी जाती थी। अगले क्वेश्चन की हम बात करेंगे। संगत रासो, संगत सिंह रासो, ये रासो है, रासो ये राशि नहीं है तो मिस्टेक हो गया। रासो के लेखक डिंगल भाषा में जो लिखी गई है किसकी? गिरधर आसिया की है। संत पीपा का मत, संत पीपा जो गागरोन से हैं, गागरोन झालावाड़ से हैं, गागरोन झालावाड़ से हैं और भक्ति आंदोलन के लिए सबसे महत्वपूर्ण जाने जाते हैं। और संत पीपा की जो गुफा है ये टोडा, टोडा रायसिंह टॉक के अंदर है और इसका जो भव्य मेला लगता है वो समदड़ी के अंदर लगता है। सम, समदड़ी ये बाड़मेर के अंदर है। कुशाल माता का भव्य मंदिर जिसका निर्माण राणा कुंभा द्वारा करवाया गया था, ये कहाँ है? बदनौर। ये बदनौर कहाँ है? बदनौर भीलवाड़ा के अंदर है। बदनौर कहाँ है? भीलवाड़ा के अंदर है। बूढ़ा जोड़ का मेला कहाँ है? श्री गंगानगर के अंदर है। गंगानगर राजस्थान का सबसे उत्तर के अंदर बसा हुआ जिला है और ये पाकिस्तान से सबसे दूर जिला मुख्यालय है। सबसे दूर जिला मुख्यालय किसका है? गंगानगर का। और सबसे नजदीक, सॉरी, सबसे दूर है वो बीकानेर का है और सबसे नज़दीक है वो गंगानगर। सवाल आपसे ऐसे पूछ लिया जाए कि पाकिस्तान की सीमा से सबसे नज़दीक जिला मुख्यालय किसका है? सबसे नज़दीक तो गंगानगर का है और सबसे दूर पूछ ले तो बीकानेर का है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। राजस्थान में प्रस्तावित विधानसभा में अधिक से अधिक कितने सदस्य होते हैं? अधिक से अधिक कितने सदस्य हो जाएंगे? छियासठ सदस्य। पूरे देश के अंदर, भारत के अंदर अभी कितने विधानसभा हैं? आठ विधानसभाएं हैं। दोस्तों मैं आपको कुछ नाम बताता हूँ। जम्मू कश्मीर, बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका। इसके अंदर विधानसभा है, विधान परिषद है, विधानसभा परिषद है। तो कितने कुल कितने विधान परिषदों के साथ विधान परिषद हैं और विधान परिषद राजस्थान और मध्य प्रदेश के अंदर अभी चर्चा के अंदर चल रही, किसी घोषणा कर दी जाए लेकिन अभी तक नहीं हुई है।
राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष या बासठ वर्ष, जो दोनों में से पहले हो वो कार्यकाल रहता है। आज का अंतिम सवाल, धारी संस्कार राजस्थान में किस जनजाति के लिए प्रचलित है? तो ये सहरिया जनजाति के लिए प्रचलित है। धारी सहरिया सबसे ज़्यादा का निवास करता है, बारह के अंदर करता है। बारह के अंदर दो तहसील है, किशनगंज और शाहबाज की तहसीलों में ये निवास करते हैं। दोस्तों मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपका एग्जाम किसी भी डेट को है तो आप हमें व्हाट्सएप नंबर आठ एक जीरो सात पाँच छः एक तीन छः तीन पर मैसेज कर दीजिए और जिसमें साथ में आप अपना एक फ़ोटो एक फ़ोटो और आप फ़ोटो और एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड की फ़ोटो खींचकर हमें भेजें। और जितने क्वेश्चंस आपको याद रहे, दस है तो दस, पाँच है तो पाँच भी भेजें, दस है तो दस भी भेजें, ज़रूरी नहीं ज़्यादा से ज़्यादा भेजें, जितना आपको याद रहता है वह क्वेश्चंस आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए दोस्तों। क्योंकि आपके जैसे मैं बता देता हूँ, जेल परेरी के अंदर हुआ था, हमारे वीडियो आप नहीं देखे तो देखेंगे, जब छब्बीस से या सत्ताईस तारीख से एग्जाम शुरू हुए थे, छब्बीस तारीख से हो गए थे, तो सत्ताईस तारीख का जो पेपर था उनमें से जो दो तीन सवाल थे वो एक तारीख और दो तारीख के पेपरों के अंदर पूछे गए थे, और जो तीस तारीख का पेपर था वो छः तारीख और आठ तारीखों के अंदर क्वेश्चन रिपीट हुए थे। तो इसलिए आपके भी हो सकता है आपकी मदद, आपकी बहन, आपकी सिस्टर्स, भाई, किसी भी सहायता, सभी की सहायता करें। हम एक छोटा सा वीडियो बनाकर, क्लिप बनाकर आप सभी तक पहुंचेंगे दोस्तों। तो आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप मैसेज करें और अपना फ़ोटो, प्रेस पत्र का फ़ोटो और जितने भी क्वेश्चन है वो हमें देते रहे, हमें बहुत खुशी होगी दोस्तों। पारी और नाम सहित हमें बताएं, आपका फ़ोटो बताया जाएगा और बताया जाएगा कि इस बंदे ने हमें ये प्रोवाइड कराया है पेपर आप सभी के लिए। एक अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें। हम एक ऐसा ही वीडियो के साथ में फिर से दोस्तों, तब तक नमस्कार।